नमस्कार जी, मैं मंजू। आज मैं आपको कोई जानकारी देने नहीं आई हूँ, मैं आपसे जानकारी लेने आई हूँ। तो मौसम बहुत बढ़िया हो रहा है, तो इस टाइम आप साग सब्जियों के जो बीज लगा सकते हैं। तो मेरे पास कुछ बिग साइज़ के सीड्स हैं बीन के, तो मैं जानकारी लेना चाहती हूँ। मैं वो दिखाऊँगी कि आप मुझे बताएँ कि वो किस बीन के सीड हो सकते हैं। तो मई महीने में मैं बुंदेलखंडी थाली खाने, उसका मैंने वीडियो भी बनाया था। तो मैं Talbehat गई थी। तो हमारे यहाँ से जीपीएस लगा के जो देखा था, अंदाजे से बता रही हूँ, ठीक से अगर मुझे याद रहा तो शायद आ, मेरे ख्याल से 57 मिनट्स का रास्ता आने का और इतना ही जाने का। तो अब वहाँ से मैंने जो, हम इसलिए वहाँ गए थे, एक तो बुंदेलखंडी थाली थी और दूसरा वहाँ बिल्कुल गांव जैसा माहौल, वो रेस्टोरेंट इस टाइप का बना हुआ, तो घास फूस की जो छत बनी हुई, लकड़ी उसमें डल के ऊपर घास फूस डला हुआ था, तो वीडियो में वो मैंने शेयर किया था। तो वहाँ उन्होंने कुछ एक फलियाँ गांव के स्टाइल के बांध के वो लटका रखी हुई थी और एक उन्होंने सूखी लौकी टांग रखी थी। तो उनको लगा कि आ, शायद मुझे जो लौकी सूखी टंगी है तो मुझे उसके बारे में पता नहीं है। तो जब भी मैं कहीं जाती हूँ तो मुझे सीड्स वगैरह दिखते हैं, कुछ अलग चीज़ दिखती है तो मैं वहाँ से ले आती हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि ये फलियाँ सेम फली इतने बड़े साइज़ की, इतने बड़े सीड तो उसमें हैं, तो मुझे कुछ दे दीजिए। तो सात सीड उन्होंने निकाल के दिए। तो उन्होंने कहा कि ये बेल हमारे गार्डन में पहले लगी हुई थी, बहुत फैल गई तो इसलिए हमने कट कर दी। तो वो मैं सीड तो ले आई, बट मैं उनसे पूछना ही भूल गई कि कोई खाने वाली फली है क्या है। अब इतनी दूर सीड को जानकारी लेने के लिए तो एक किलोमीटर, सॉरी एक घंटा अंदाजे से बता रही हूँ कि एक घंटा जाऊँ फिर एक घंटा मैं वापस आऊँ तो दो घंटे का टाइम लगेगा। तो मैंने सोचा चलो अपने भाई बहनों से इसकी जानकारी ले लेती हूँ कि ये किस चीज़ के सीड्स हैं। तो वैसे मेरे पड़ोस में एक मेरी दोस्त रहती हैं, तो वो भी एक वो लगाती हैं सेम फली का जो बेल लगाती हैं, तो बड़े साइज़ की सेम फली है, बट वो सेम फली उस तरह के नहीं है। उसके जो सीड मैंने कई बारी देखे हैं, उनसे लिए भी थे मैंने एक बारी उगाने के लिए, पर वो छोटे साइज़ के जैसे नॉर्मल सेम फली होती है ना, वैसे सीड थे। तो इस जो सेम फली मैंने वो Gau Kripa Bhojnalaya है वहाँ जो मैंने टंगे देखे, वो फलियों का, सूखी फलियों का रंग जैसे प्याज का डार्क कलर होता ना सूखा, वैसा नहीं, हल्का पिंक कलर जैसा वो था और बड़े बड़े साइज़ की सीड।
तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि वो सीड हैं और वो किस वैरायटी की जो सेम फली या फिर कोई कुछ और फली हो सकती है। तो आप प्लीज़ मेरी हेल्प करें। अगर मुझे पता चल जाता है तो फिर मैं उन्हें ग्रो करूँगी। अगर फिर पुराने हो जाते हैं कई बार तो सीड फिर वो लगते भी नहीं हैं। अगर मैं सोचूं कि पड़े रहने दूं तो कम से कम मेरे घर में वो सीड तो तैयार हो ही जाएं। अगर फिर मुझे किसी को देने होंगे तो उन सीड्स को मैं दे सकती हूँ। तो चलिए आगे मैं बताती हूँ कि आपको वो किस तरह के सीड्स हैं। बड़े बड़े साइज़ के सीड्स हैं। बड़ी फलियाँ तो मैंने देखी हैं, पर वो कुछ ज़्यादा बड़ी फलियाँ थी और चौड़ाई में, लंबाई में भी बड़ी थी और चौड़ाई में भी बड़ी थी। चलिए देखते हैं अभी हमारे सीड। तो ये हैं बिग साइज़ सीड्स। मैं उठा के दिखाती हूँ हाथ में। ये देखिए इतना बड़ा सीड, इतना बड़ा। तो ये मैंने पहली बार इतने बड़े बड़े देखे। तो वहाँ पे जो मैं उनके फलियाँ ख़राब करना नहीं चाहती थी जो उन्होंने डेकोरेशन की हुई थी, पर सूखी फलियाँ आप जानते हैं ना कि तो जो सूखी फलियाँ अपने आप फट गई थी तो कुछ सीड गिर गए थे, कुछ उसमें फंसे हुए थे। तो ये गिनती के सात सीड ली हैं। तो ये मुझे बताइए कि ये कौन सी बीन के सीड हैं, ये खाने वाली है कि क्या है। ये इतने बड़े साइज़ के सीड्स हैं, बड़े बड़े साइज़ के। तो ये मैं आपकी हेल्प लेना चाहती हूँ। मैंने कोई जूम नहीं कर रखा वीडियो, ये बिल्कुल जैसे हैं वैसे के वैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये मुझे आपसे हेल्प लेनी है कि ये मुझे बताएं कि ये किस चीज़ के सीड्स हैं। तो मैं चाह रही हूँ कि मेरे गार्डन में ये बन रहे और ख़राब ना हो, जैसे पुराने सीड हो के फिर उगे ना। तो क्योंकि बहुत सालों पहले एक लॉन्ग बीन मैंने मीटर फली लगाई थी, उसके बाद वो मेरे गार्डन में आई नहीं, कहीं खो गए सीड। तो दूसरी दूसरी फलियाँ लगती रहीं पर मीटर फली फिर नहीं आई। तो इसलिए मैं इनके बारे में जानकारी जानना चाहती हूँ और फिर इन्हें ग्रो भी करना चाहती हूँ। तो कृपा करी करके मुझे बताइए, हेल्प करिए कि ये किस बीन के, किस चीज़ के ये सीड्स हैं। तो कई सारी चीज़ें हम जैसे लाते हैं तो एकदम से तब पूछना भूल ही जाते हैं कि उस टाइम मैं पूछ ही लेती उनको कि ये खाने वाली फली है या कौन सी वेराइटी की है, बट मेरे दिमाग से बिल्कुल ही निकल गया। तो बाद में मुझे ध्यान आया कि वो तो रेस्टोरेंट है, नेचुरली उन्होंने वो भी लौकी भी सूखी हुई लगाई थी और इसके भी जो फलियाँ लगाई थी, तो गार्डन में उन्होंने खाने के लिए यही लगाई होगी अपने, तो वही वेजिटेबल ही होगी ये। फिर भी मैं जानना चाहती हूँ, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, ऐसा ना हो कि ये खाने वाली ना हो, पता नहीं मेरे दिमाग में ऐसे आ रहा है, तो इसलिए वो बात मैंने आपसे शेयर की है। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। जल्दी से प्लीज़ बताइए ताकि मैं अपने गार्डन में इन्हें ग्रो कर पाऊँ।